Munshi Premchand, Hindi audio book series. जुड़े रहिए वी असिस्टिव Kapoor के साथ ऐसी नई नई कहानियों के लिए।
आज मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ Munshi Premchand की कहानी, ek aanch ki kasar। पूरी नगरी में श्रीमान यशोदानंद की खूब चर्चा हो रही थी। उनकी कीर्ति के बारे में नगरवासी ही नहीं, बल्कि अखबारों में भी लोग लिख रहे थे। उन्हें बधाई देने के लिए उनके घर के बाहर लोगों की भीड़ जमा थी। यही तो होती है समाज सेवा, जो इंसान को इतना मान सम्मान दिला दे। ऊँचे विचार के लोग अक्सर ही अपने समुदाय के लोगों का सिर इसी तरह से ऊँचा कर देते हैं। अब कोई किसी को ये नहीं कह सकेगा कि नेता सिर्फ़ बातें बनाते हैं और काम नहीं करते। इन्होंने ऐसा कार्य करके साबित कर दिया है कि ये धन दौलत से ही धनी नहीं, बल्कि सोच से भी हैं। ये चाहते तो अपने बेटे की शादी में दहेज भी ले सकते थे, लेकिन अपने सिद्धांत पर किस तरह से खड़े रहना चाहिए, ये इन्होंने पूरी दुनिया को सिखाया है। दहेज में एक रुपए भी न लेकर यशोदानंद ने बता दिया कि वो साहसी भी हैं और अपने सिद्धांतों से खूब प्रेम भी है। इन्होंने वो किया जो कोई ना कर सका। ऐसा करके यशोदानंद ने सबका सिर गर्व से ऊँचा कर दिया है। श्रीमान यशोदानंद के दो बेटे थे। एक बेटा स्नातक की पढ़ाई पूरी करके विद्वान बन चुका था, उसी की शादी हुई है और वो भी बिना किसी दहेज के। आज दूल्हे का तिलक हुआ, जिसमें कई सम्मानित लोग आए थे। महफिल जमाने के लिए कुछ लोग सितार का हुनर दिखा रहे थे। सब लोग यशोदानंद को बधाइयाँ दे रहे थे और दावत भी तैयार थी। एक व्यक्ति ने यशोदानंद से कहा, आपने कमाल करके दिखा दिया। दूसरे मेहमान बोले, सिर्फ़ कमाल ही नहीं, इन्होंने झंडे गाड़ दिए हैं। लोग दहेज के खिलाफ सिर्फ़ बोलते हैं, लेकिन इन्होंने कर दिखाया है। फिर तीसरे अतिथि कहने लगे, लोग पहले दहेज ले लेते हैं और फिर उस पर पर्दा डालने के लिए कहते हैं कि मुझे नफरत है दहेज से, लेकिन लड़की की दादी, माँ या कोई तीसरा माना ही नहीं। तभी चौथे सम्मानित पुरुष बोल पड़े, आप जानते नहीं कितने तो ऐसे लोग हैं जो कहते हैं कि हमने अपने बेटे की पढ़ाई में खर्च किया है, उस पैसे को तो वापस लेना ही था। उन्हें सुनकर लगता है कि उन्होंने बेटे की शिक्षा पर खर्च करने की जगह पैसा बैंक में जमा करवाया हो।
सबको सुनने के बाद पाँचवें व्यक्ति कहने लगे, मुझे समझ आ रहा है कि आप लोग मुझे सुना रहे हैं। क्या सारा दोष लड़के वालों का होता है? लड़की वालों का कोई दोष नहीं है? ये सुनते ही बात को शुरू करने वाले पहले सज्जन ने पूछा, इसमें लड़की वालों का दोष कैसे? सिर्फ़ इतना कि वो लड़की के परिवार वाले हैं? दूसरे मेहमान ने भी पांचवें से सवाल किया, हाँ, सारा दोष भगवान का है, उसने लड़कियों की रचना की ही क्यों? तभी पांचवा व्यक्ति बोला, मैंने ऐसा नहीं कहा कि सारा दोष लड़की वालों का है, लेकिन लड़की और लड़के वाले दोनों ही बराबर के दोषी हैं। लड़की वाले पैसा नहीं देंगे तो कम से कम उन्हें शिकायत करने का हक नहीं होगा कि लड़की के लिए अच्छा दुल्हन का जोड़ा क्यों नहीं लाए, बाजे गाजे अच्छे क्यों नहीं लाए, क्यों? चौथे इंसान ने कहा, आपकी बात पर गौर करना चाहिए। फिर पांचवा कहने लगा, बस तो आपको मानना होगा कि लड़कों के तरफ़ से दिए जाने वाले गहने जोड़े भी दहेज की तरह ही एक ऐसी प्रथा है जिनका भी त्याग होना चाहिए। ये सब सुन रहे यशोदानंद ने कहा, ये सब बेकार की बहानेबाजी है। मैंने दहेज नहीं लिया तो क्या मैं अपनी बहू के लिए गहने और कपड़े नहीं लाऊँगा? इतने में इस बातचीत की शुरुआत करने वाला पहला व्यक्ति बोला, आपकी बात एकदम अलग है। हम जैसे आम लोगों में आप नहीं आते, आपकी गिनती देवताओं में होनी चाहिए। दूसरे ने जवाब में सिर हिलाते हुए कहा, आपने दहेज की इतनी बड़ी रकम छोड़ दी? बहुत खूब, बहुत खूब। यशोदानंद तभी बोल पड़े, मेरी बड़ाई मत कीजिए। मेरा साफ मानना है कि इंसान को अपने सिद्धांत पर ही चलना चाहिए। सिद्धांत के सामने पैसों का कोई मोल नहीं होता। मैंने भरी सभा में कभी दहेज जैसी कुप्रथा के बारे में कुछ नहीं कहा, लेकिन इस प्रस्ताव पर कॉन्फ्रेंस में मैंने हामी भरी थी और मैं इससे बंध चुका हूँ। मैं चाह कर भी दहेज नहीं ले सकता। मेरी आत्मा मुझे कभी ऐसा करने नहीं देगी, और कभी ऐसा कर लिया तो मुझे मानसिक रूप से इतनी पीड़ा होगी कि मैं सहन नहीं कर पाऊँगा। पांचवा व्यक्ति एकदम से बोल पड़ा, आपके इस कार्य के लिए कॉन्फ्रेंस में आपको सभापति अगर नहीं बनाया तो गलत होगा। यशोदानंद जवाब देते हैं, मैंने दहेज न लेने का फैसला खुद से किया है। इसके लिए मुझे किसी तरह की पहचान मिले या नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ता। इसी बीच शाहजहांपुर से स्वामी दयाल तिलक लेकर आ गए। सभी उन्हीं के इंतजार में थे। उन्होंने पूरे रीति रिवाज के साथ तिलक किया।
उसके बाद दहेज को कुप्रथा बताते हुए यशोदानंद भाषण देने लगे। साफ़ पता चल रहा था कि उन्होंने भाषण की पूरी तैयारी कर रखी थी। उन्होंने कहा कि पहले दहेज जैसी कोई प्रथा नहीं थी। बादशाहों के जमाने से यह कुप्रथा शुरू हुई। उस समय सारे नौजवान युवक सेना में चले जाते थे, जिससे लड़के कम होने लगे और दहेज से लड़कों का तोल मोल शुरू हो गया। अब ये कुप्रथा इतनी बड़ी हो गई है कि मेरी छोटी सी कोशिश को लेकर इतनी ज़्यादा चर्चा हो रही है। मैंने किसी तरह का असाधारण कार्य नहीं किया है। हर कोई ये काम कर सकता है। ये प्रथा जल्द से जल्द खत्म होनी चाहिए। यशोदानंद का भाषण थोड़ा लंबा था, लेकिन लोगों ने उनकी खूब तारीफ़ की। उसके बाद उन्होंने अपने सात साल के बेटे परमानंद से कहा कि बेटा, तुम मंच पर आओ और कुछ पढ़ के सुनाओ। शायद वो बताना चाहते थे कि उनके घर का सबसे छोटा बेटा भी कितना बुद्धिमान है। वैसे सभाओं में छोटे बच्चों द्वारा अभिनंदन पत्र पढ़ना बहुत आम बात थी। तिलक के कामकाज को देखने के लिए यशोदानंद थोड़ा आगे चले गए और परमानंद, जो कि उनका पुत्र था, उसने वो पत्र अपनी जेब से निकालकर पढ़ना शुरू किया। नमस्कार। आपके पत्र से ऐसा मालूम होता है कि आपको मुझ पर थोड़ा भी भरोसा नहीं है। मैं कसम खाता हूँ कि पैसों की बात इतनी गुप्त रहेगी कि किसी को कुछ भी पता नहीं चलेगा। वैसे इसे राज रखने से आपका खूब नाम होगा, लेकिन मेरी काफ़ी बदनामी होगी। अब इस लेन देन को गुप्त रखने से मेरी जो बदनामी दुनिया में होगी, उसके लिए आप 25 में से पाँच कम करने की मुझ पर कृपा करें। भले ही यशोदानंद दूर था, लेकिन उसके कान में 25 से पाँच कम करने वाली बात पड़ गई। ये सुनकर ही वो दौड़कर अपने बेटे के पास गया और कहने लगा कि नालायक, ये क्या पढ़ रहे हो? ये तो कुछ कानूनी कागज़ है। ये सुनकर एक व्यक्ति ने कहा, पढ़ने दीजिए ना, ऐसा कानूनी कागज़ हमने पहले कभी नहीं सुना और इसे सुनने में जो मज़ा आ रहा है वो बहुत ही अलग है। तभी यशोदानंद की बड़ाई में बात शुरू करने वाले पहले मेहमान ने परमानंद से पूछा, बेटा, तुम्हें यह कागज़ कहाँ से मिला? उसने जवाब दिया, मेज की दराज में ये रखा हुआ था। इन्होंने मुझे पहले ही कहा था कि कमरे में पत्र रखा है, पढ़ लेना, और जब पढ़ने लगा तो गुस्सा करने लगे।
यशोदानंद ने कहा, नालायक, वो ये कागज़ था, इसे मेज के ऊपर रखा था मैंने, तुम्हें किसने दराज खोलने के लिए बोला था? इतना कहकर गुस्से से यशोदानंद अपने बेटे की तरफ़ देखने लगा। पहले व्यक्ति ने कहा, साहब, ये आकाशवाणी थी, अब कोई फ़ायदा नहीं, सारा भांडा फूट चुका है। तभी अन्य लोग कहने लगे कि ये भी ऐसा ही निकला, चलो अब सब अपने अपने घर चलो। दूसरा व्यक्ति बोला, इसी को तो नेतागिरी कहते हैं, किसी तरह से अपना उल्लू सीधा कर लेते हैं, पता ही नहीं चलता, चलिए चलते हैं अब। यशोदानंद ने लोगों को रोकते हुए कहा, अरे रे बैठिए, दावत तैयार है, पत्तल भी लग गए हैं, कुछ खाकर ही जाइएगा। तीसरे इंसान ने एकदम से पूछा, आपको इस तरह की हरकत करते हुए शर्म नहीं आई? इतना सम्मान जो मिला था वो असली त्याग से मिलता है, इस कदर धोखाधड़ी से नहीं। चौथे व्यक्ति ने कहा, नहीं नहीं, इन्हें धोखाधड़ी से ही मिल गया था सब कुछ, बस एक आंच की कसर रह गई सब में। पांचवा अतिथि बोला, झूठा दिखावा करने वालों को भगवान इसी तरह से सजा देते हैं। इतना कहकर लोग यशोदानंद के घर से चले गए और वो अपने बेटे को गुस्से से देखता रह गया। उधर रास्ते में जाते हुए लोग यशोदानंद के घर हुए उस पूरे नाटक के बारे में कहने लगे कि पढ़े लिखे धनी और विद्वान लोग भी ऐसी हरकत करते हैं। इन्हें पैसा लेना ही था तो खुलकर लेते, कोई रोक थोड़ी रहा था। इस तरह से दिखावा करके लोगों को क्या जताना चाहते थे? इन्हें पैसा भी कमाना है और मुफ्त की इज्जत भी चाहिए। इस पर एक व्यक्ति ने कहा, अब मुझे यशोदानंद पर दया आ रही है। उसने इतना सब कुछ रचा और अपना झूठ छुपाया, लेकिन आखिर में सब कुछ सामने आ गया। बस एक आंच की कसर रह गई इन सब में। और ये कहानी यहाँ पर समाप्त हो, इससे पहले मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि झूठ और फरेब की उम्र लंबी नहीं होती। सच कभी ना कभी सामने आ ही जाता है। सच सामने आने का रास्ता खुद ढूंढता है और झूठ का फांडा फोड़ देता है। इसलिए हम सबको दहेज जैसी कुप्रथा से दूर रहना चाहिए। इसे कभी भी बढ़ावा नहीं देना चाहिए।